नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजलि। आज मैं आपको बताऊंगी gentamicin injection के बारे में कि जेंटामाइसिन जो इंजेक्शन होता है वो किस काम में आता है, कौन-कौन सी डिजीज़ में हम उसको काम में ले सकते हैं, कितनी मात्रा में हम उसको काम में ले सकते हैं और उसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, कितनी उसकी डोज होती है और कितने दिन तक हम उसको काम में ले सकते हैं और क्या उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस देखने को मिलते हैं। जो gentamicin injection होता है, इसके जो अलग-अलग जैसे मेडिकल शॉप पे इसके ब्रांड नेम से अलग-अलग मिलता है। जेंटामाइसिन के नाम से भी मिल सकता है, जेंटा इंजेक्शन के रूप में भी मिल सकता है, जेंटा लेब इंजेक्शन या फिर क्या होता है जेंटल इंजेक्शन के रूप में भी आपको मिल सकता है। इसकी जो डोज होती है वो अलग-अलग होती है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। मेनली जो gentamicin injection होता है उसको किस काम में आता है, तो मेनली जो gentamicin injection होता है वो बैक्टीरिया पे काम करता है। जो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है उस पे जेंटामाइसिन को बहुत ज़्यादा काम में लेते हैं। अब कौन-कौन से ऐसे इन्फेक्शन है या कौन-कौन सी ऐसी डिजीज़ है जिसमें बैक्टीरिया का इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, तो जैसे कि हमारे क्या होता है यूरिनरी ट्रैक के अंदर, ये क्या होता है कॉमनली जो हमारी महिलाएं होती है उसके अंदर क्या होता है कि जो, अ, यूरिनरी ट्रैक जैसे पेशाब के रास्ते के अंदर इन्फेक्शन होने का ज़्यादा चांस रहते हैं, तो उसमें हम जेंटामाइसिन को काम में लेते हैं। या फिर जैसे बोन या जो जॉइंट होते हैं उनके अंदर क्या होता है, या तो जैसे बोन का फ्रैक्चर हो गया हो या जॉइंट्स के अंदर पेन हो रहा हो, तो उसमें क्या होता है कि इन्फेक्शन होने के कारण वहाँ पे क्या होता है बहुत ज़्यादा पेन और स्वेलिंग हो जाती है। या फिर कभी-कभी जैसे जहाँ से बन-, बोन टूटी हुई है वहाँ पर क्या होता है इन्फेक्शन होने के कारण वहाँ से पस फॉर्मेशन हो जाता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, बैक्टीरिया को किल करने के लिए हम क्या करते हैं जेंटामाइसिन मेडिसिन को काम में लेते हैं। जैसे कि निमोनिया लंग्स के अंदर, तो अपर जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर क्या होता है, जैसे लंग्स में इन्फेक्शन हो गया हो तो उसमें भी हम gentamicin injection को काम में लेते हैं। या ब्रेन के अंदर जो ब्रेन के ऊपर की जो लेयर होती है मेनिनजाइट, उस मेनिनजाइटिस में क्या होता है कि जो वहाँ की मेनिनजिस लेयर होती है उसमें स्वेलिंग आ जाती है, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसमें इन्फेक्शन होने के कारण, तो उसमें भी हम क्या करते हैं gentamicin injection को काम में ले सकते हैं। जैसे कि सेप्सिस है, तो सेप्सिस एक ऐसी जानलेवा बीमारी है जिससे पेशेंट की डेथ तक हो जाती है, तो उसके अंदर क्या करते हैं, इसमें क्या होता है कि जो हमारे सॉफ्ट टिश्यूज होते हैं उनमें इन्फेक्शन हो जाता है, जिससे पस फॉर्मेशन होकर के वहाँ के जो प्रॉपर जो ऑर्गन्स होते हैं वो डैमेज होने के ज़्यादा चांस होते हैं, तो उसमें भी हम gentamicin injection को काम में ले सकते हैं। स्किन इन्फेक्शन हो गया हो या फिर हमें जैसे कोई भी सर्जरी करनी हो तो सर्जरी करने से पहले और सर्जरी करने के बाद भी हम gentamicin injection को काम में लेते हैं, क्योंकि ये क्या करता है कि सर्जरी करने से पहले और सर्जरी करने के बाद में इसलिए काम में लेते हैं क्योंकि वहाँ पे जो इन्फेक्शन होने को बचाता है ये।
अब ये कैसे काम करता है, तो जो gentamicin injection क्या करता है कि जो बैक्टीरिया होता है वो बैक्टीरिया क्या करता है, वहाँ की जो उस बैक्टीरिया की प्रोटीन होती है उस प्रोटीन को क्या कर देता है, ये बनने से रोक देता है। बैक्टीरिया की प्रोटीन बनने से रोकेगा, जिससे क्या होगा, बैक्टीरिया की ग्रोथ रुक जाती है और ग्रोथ रुकने से वहाँ पे क्या होता है, बैक्टीरिया होता है वो किल हो जाता है। अब इसकी जो डोज होती है वो अलग अलग होती है, जैसे 40 एम जी के अंदर वन एम एल और 80 एम जी के अंदर दो एम एल के रूप में भी। इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है, हम कितनी मात्रा में इसको लगा सकते हैं, तो वो वो पेशेंट की कंडीशन क्या है, उसकी एज क्या है, प्लस उसका वेट क्या है, इस पे डिपेंड करता है। लेकिन एक जैसे नॉर्मल इन्फेक्शन है तो उसमें हम तीन एम जी काम में ले सकते हैं, अगर सीवियर कंडीशन है तो उसमें हम पाँच एम जी तक भी काम में ले सकते हैं। इसका जो टाइम पीरियड होता है तो वो क्या होता है कि हम दिन में एक बार लगा सकते हैं, दो बार भी लगा सकते हैं, लेकिन उसमें हम आठ घंटे का टाइम देते हैं। अब इसका जो रूट क्या होता है, तो जो gentamicin injection होता है उसका जो रूट होता है वो हम वेन के थ्रू भी लगा सकते हैं और मांसपेशीज में भी लगा सकते हैं, तो इंट्रावेनस भी लगा सकते हैं और इंट्रामस्कुलर भी लगा सकते हैं। नॉर्मल हम कितने दिन तक काम में ले सकते हैं, तो जो gentamicin injection है उसका नॉर्मल जो डे का टाइम होता है वो होता है सात से दस दिन तक काम में ले सकते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि सात से दस दिन ही काम में ले, एक नॉर्मल टाइम पीरियड होता है। अगर वो डिपेंड करता है कि पेशेंट की कंडीशन कैसी है, उसको कौन सी डिजीज़ है, उसके अकॉर्डिंग हम इस इंजेक्शन की जो डोज हो या फिर जो डे होते हैं उनको हम घटा या बढ़ा सकते हैं। यह क्या करता है, जो gentamicin injection होता है वो केवल बैक्टीरिया पे काम करता है, ना कि वायरस पे काम करेगा। इसके जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो हमें क्या-क्या देखने को मिले हैं, एक तो स्टमक एब्डोमेन में पेन देखने को मिला है, एलर्जी हो सकती है किसी किसी पेशेंट को, या फिर सर दर्द हो सकता है, और सबसे इम्पॉर्टेंट होता है हियरिंग लॉस, कानों से सुनाई देना बंद होना, ये इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट होता है। किडनी डैमेज हो सकने के चांस रहते हैं, और जिनको नर्व से रिलेटेड पहले से कोई डिजीज हो तो या उनमें भी सबसे ज़्यादा रिस्क होता है, इसलिए नर्व डिजीज़ में भी, या फिर बैलेंस डिसऑर्डर, या फिर जिस साइड पे हमने इंजेक्शन लगाया उस साइड पे पेन भी देखने को मिला है। सेफ्टी एडवाइस या कॉन्ट्राइंडिकेशन के अंदर क्या होता है कि जैसे किसी प्रेगनेंसी है तो प्रेगनेंसी में हमने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही हमें gentamicin injection को काम में लेना चाहिए, या हमें जैसे ड्राइविंग करनी हो, या फिर किडनी डिजीज हो, या फिर जिसे कोई भी नर्व से डिजीज हो, तो उनमें क्या होता है पेशेंट्स को हमें अवॉइड करना चाहिए, या उससे पहले से ही कोई भी कान की प्रॉब्लम होती हो तो उसके अंदर हमें gentamicin injection को काम में नहीं लेना चाहिए। या फिर जिसको अमिकासिन इंजेक्शन से एलर्जी होती है तो उसमें भी हमें gentamicin injection को काम में नहीं लेना चाहिए। I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel and video. Thank you.